हाँ जी स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। आज हम एक और क्वेश्चन ट्राई करेंगे प्रैक्टिकल का। और जैसे कि अभी तक क्या कर लिया हमने, रेशो कर लिया, ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल कर लिया, कुछ हमने एडजस्टमेंट्स देख लिए, उसके बाद जर्नल एंट्री भी देख लिया, और कुछ प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल क्वेश्चन काफ़ी बच्चों को क्वेरी आ रहा है कि हम करें क्या। अब प्रैक्टिकल क्वेश्चन मैं दो तीन कर दूं पहले, दो तीन आपके लिए, उसके बाद फिर मैं एक साथ ही प्रैक्टिकल क्वेश्चन बहुत सारे देने वाला हूँ। तो आप ये मत सोचो कि अभी हम कुछ कर नहीं रहे और खाली बैठे हैं, ठीक है। तो <clears throat> time ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए <clears throat> जितने भी बच्चे हैं सारे लाइव, जितने भी बच्चे हैं वो सारे देख सकते हैं कि आपके बुक का, जैसे नई बुक है, नई बुक में तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स है, लेकिन आपके बुक में मे भी हो सकता है टी एस ग्रेवाल में कोई और क्वेश्चन हो। तो मैं क्वेश्चन वैसे डिस्प्ले कर को जैसे मैंने लास्ट क्वेश्चन में डिस्प्ले किया था, कोशिश करूंगा यहाँ पे डिस्प्ले कर दूं, और उसके बाद आपने बस समझना है और अपने बुक से देख के उसे मार्क कर लेना है। नहीं तो मैं अब कोशिश यही रहेगा कि सबको असाइनमेंट दे दूं और अपने हिसाब से बुक में मार्क कर ले। कहता है X Y share profit five is to three, their balance sheet on thirty first March two thousand twenty was, यानी आपको प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो दे रखा है यहाँ पे, profit sharing ratio X Y का। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ पी एस आर। और एक स्टूडेंट का डाउट भी था कि सर लास्ट क्वेश्चन जो करा था आपने वो अंडर वैल्यूड ओवर वैल्यूड, वो मैं भी आपको क्लियर कर दूंगा। P S R P S R दे रखा है फाइव is to three, और ये ओल्ड पार्टनर का, जो पुराने हमारे पार्टनर थे एक्स और वाई, उनका ratio five is to three हुआ करता था। कुछ एसेट्स और लाइबिलिटी है। रूल क्या कहता है, सबसे पहले क्या करना है, लिखवाया था, रजिस्टर ओपन करो रूल के हिसाब से। सबसे पहले एडजस्टमेंट कहता है इसने दे एडमिट जेड, जेड को बुलाया और वो अपने साथ लेके आता है बीस हजार रुपए कैपिटल कैश में। तो कैश के अंदर लेके आया तो मैं यहाँ पे लिखूंगा कौन, किसका, जेड का कैपिटल बीस हजार। इसकी डबल एंट्री कहाँ होगी बताओ, यहाँ पे हो जाएगा बाई साइड में, थोड़ा नीचे रख रहा हूँ क्योंकि ऊपर बैलेंस बीडी लिखना है, बाय कैश और जेड में आ गया बीस हजार। ठीक है, बड़ा ही सिंपल है, सिंपली। उसके बाद गुडविल पैसे लेके आया ये, and goodwill twenty thousand rupees in cash, और सॉरी ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज। तो गुडविल को हम बोलते हैं प्रीमियम, बारह हजार रुपए। अब कई बार एग्जामिनर क्या कर सकता है, आपको बोले goodwill in cash but goodwill का वैल्यूएशन दे दे आपको। तो ऐसे सिचुएशन में वो गुडविल कैश तो लाया है, लेकिन यहाँ बोलता firm goodwill rupees fifty thousand rupees. तो आपको क्या करना होता है ऐसे सिचुएशन में, वो गुडविल तो लाया है, फर्म का गुडविल हमारा कितना है फिफ्टी थाउजेंड, तो उसका शेयर निकालते हैं। मैं एक बार फिर एक्सप्लेन करता हूँ। सपोज that यहाँ पे बोलता कि फर्म का गुडविल हमारा है फिफ्टी थाउजेंड, एंड Z जो है अपने साथ कैश में कैपिटल भी लाया है और कैश में गुडविल भी लाया है। तो ऐसे सिचुएशन में गुडविल Z का क्या हिस्सा है, कैश तो लाया है लेकिन Z का क्या हिस्सा है वो निकालना पड़ेगा। जैसे ये आता कितने के लिए है, वन बाई एट के लिए, तो मुझे वन बाई एट करके इसका शेयर निकालना पड़ेगा, फिर हम यहाँ पे उसका शेयर लिखेंगे और फिर प्रीमियम लिखेंगे। ठीक है ना, बात आई समझ में। बाकी इस टाइप के क्वेश्चंस देखेंगे हम। आगे कहते हैं <clears throat> Z acquire his share from X following retention also made, और कहता है कि Z जो है his share जो भी है वो X से लेगा, तो हमें न्यू पी एस आर निकालना पड़ेगा क्योंकि प्रीमियम को हमें यहाँ बांटना है और प्रीमियम को बांटेंगे तो Z लेगा किससे, X से। अब एक चीज ध्यान दो, X है, Y है, Z है। अब Z अगर मैं शॉर्टकट बता रहा हूं, अगर Z सारा का सारा X से लेता है, Y से कुछ भी नहीं लेता, क्या Y ने कोई सेक्रीफाइस किया है? आंसर is नहीं सर, Y ने कोई सेक्रीफाइस नहीं किया। सारा किसने सेक्रीफाइस किया है यहाँ पे? X ने किया है। तो सारा गुडविल का पैसा किसको मिल जाना चाहिए? X को मिल जाना चाहिए। ये तो हमें समझने वाली बात है, लेकिन हम इसके साथ साथ पहले हम एक बार रेशो निकाल लेंगे और हमें अच्छे से क्लियर हो जाए कि क्या रेशो यहाँ पे सिनेरियो बनता है। तो हमें सेक्रीफाइसिंग रेशो में प्रीमियम को बांटना है। प्रीमियम को किस रेशो में बांटना है हमें? सेक्रीफाइसिंग रेशो में। और हमारे पास ओल्ड रेशो दे रखा है, न्यू रेशो निकालना पड़ेगा। तो लेट वाला कॉन्सेप्ट नहीं है, ये एक्वायर वाला कॉन्सेप्ट है, क्योंकि क्वेश्चन में देखिए कहता है यहाँ पे कि Z acquire from X, X से सारा का सारा कितने ले लेगा वो, फ्रॉम X से जो भी है ले लेगा सारा। तो यहाँ पे हम निकालते हैं सबसे पहले हम X का न्यू शेयर, X का न्यू शेयर दिख रहा है ना आपको, X का न्यू शेयर, X का पहले था फाइव बाई एट, जिसमें से इसे मजबूरन देना पड़ेगा वन बाई एट, तो ये आ जाएगा फोर बाई एट। Y का न्यू शेयर, इसमें कोई चेंजेस तो है नहीं, तो Y का तो पहले भी कितना था हमारा थ्री बाई एट, अब भी थ्री बाई एट, किसी को दिया नहीं। और Z का तो पता ही है हमें क्या है, one by eight. Clear, Z का क्या है वन बाई एट। Now अब हमें क्या करना चाहिए, हमें इसको आगे कंटिन्यू सेक्रीफाइसिंग रेशो निकालेंगे। तो सेक्रीफाइसिंग रेशो क्या आएगा, देखो सेक्रीफाइसिंग रेशो क्या होता है हमारा, ओल्ड रेशो माइनस में न्यू रेशो, है ना बच्चे, क्या होता है ओल्ड रेशो माइनस में न्यू रेशो। अब ओल्ड रेशो क्या है हमारा फाइव बाई एट। ध्यान से देखना बस, आप आप लाइव क्लासेस देख तो रहे हो, मन में भी आप क्या करते रहो, कैलकुलेट करते रहो, ठीक है।
Five by eight minus new classes है, ओल्ड माइनस में न्यू, न्यू रेशियो क्या है हमारा फोर बाई एट है ना, न्यू रेशियो क्या है हमारा फोर बाई एट। इसके बाद एक का क्या है हमारा ओल्ड रेशियो भी थ्री बाई एट और न्यू रेशियो भी थ्री बाई एट। तो रिजल्ट देखो ना, ओल्ड रेशियो भी थ्री बाई एट और न्यू रेशियो भी क्या है थ्री बाई एट, दो ही है। नए पार्टनर का तो सेक्रीफाइस निकलेगा नहीं, आपने तो पूरे निकाल करे हुए हैं, तो इसका आंसर आ गया जीरो और बाकी इसका आ गया what ever आ जाता है, मान लो वन बाई एट आ जाता है। तो इसका मतलब ये प्रूफ हो गया कि भाई जो गुडविल का पैसा है वो सिर्फ और सिर्फ किसको मिलने वाला है, वो मिलने वाला है सिर्फ और सिर्फ एक्स को, वाई को नहीं मिलेगा। अब कोई बोलेगा सर जर्नल एंट्री करके दिखाओ इसकी, तो journal entry very simple, premium account debit, पहली एंट्री कैश वाली तो करोगे ही, और to premium account debit to क्या बताओ, टू किसको मिलेगा, एक्स कैपिटल, है ना। बाकी जर्नल एंट्री भी है इस क्वेश्चन में, आज हम इस क्वेश्चन का पूरे अच्छे से जर्नल एंट्री करेंगे, ठीक है ना। चलिए आगे, यहां तक तो हमने कर दिया, एक एडजस्टमेंट कंप्लीट, मतलब कि स्टार्टिंग का हेडिंग। फर्स्ट कहता है employee provident fund liability is to be increase by five thousand. तो एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड और वर्कमैन कंपनसेशन फंड, याद होगा वर्कमैन कंपनसेशन फंड में कितने सारी बातें बताई, बस उसे मेमोराइज रखो, सीखा नहीं सीखा अब धीरे धीरे समझ में आने लगेगा। एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड भी समझाया था, वो क्या होता है हमारे लिए लाइबिलिटी। तो मैंने एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड को थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं, E P F. P F जानते हो ना, वही है ये पी एफ जो आपके पेरेंट्स में आपके घर पे जो जॉब करते हैं उनके सैलरी में से कट जाता है पी एफ का पैसा। तो कितना है हमारा पांच हजार, सॉरी पहले पुराने वाला चेक करेंगे ना बैलेंस शीट में, दस था जी, अच्छा सर दस था, और माइनस आपका क्या होगा या प्लस होगा बताओ, माइनस होगा या प्लस होगा? सर ये तो प्लस होना चाहिए क्योंकि बढ़ गया, बिल्कुल सही, प्लस इंक्रीज, कितने से बढ़ गया पांच हजार से। इसका डबल इंपैक्ट बताओ, हमारा लाइबिलिटी बढ़ गया, रिवैल्यूएशन पे कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा? बिल्कुल सर पड़ेगा रिवैल्यूएशन पे। तो रिवैल्यूएशन पे फर्क पड़ेगा तो रिवैल्यूएशन के टू साइड में नुकसान है, तो ई पी एफ डाल दो सर, पंद्रह हजार या पांच हजार या दस हजार, सर पांच हजार आएगा। बताओ भाई किसी को है क्या डाउट पहले एडजस्टमेंट पे? सोच लो, टाइम दे रहा हूं मैं, सोचो। <coughs> हम्म, सोचो सोचो फटाफट। दीपक कह रहा है सर अगर ये रिड्यूस होता तो फिर क्या करते? दीपक देखो अगर ये रिड्यूस होता तो फायदा होता, यहाँ पे हम माइनस कर देते और यहाँ बाय में लिख देते, ठीक है ना। चलो ठीक है। ऑल डेटर are goods, कितनी प्यारी बात लिखी है, मजा आ गया। ऑल डेटर गुड्स, तो मैं तो चाहता हूं कि मेरे सारे डेटर गुड्स हो। मेरा डेटर कौन है बता सकते हो? मेरा डेटर कौन है? सर आपके डेटर हम हैं, हम बच्चे आपके डेटर हैं, मुझे आपसे पैसे लेने हैं तो आप तो मेरे डेटर हुए। सारे गुड है, वैसे भी मेरे सारे बच्चे गुड है एकदम, तो गुड है डेटर। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो पहले मैंने बीस हजार में से माइनस कर रखा था, अपने बैलेंस शीट में देखोगे provision for doubtful debts, provision for doubtful debts minus कर रखा था कितना, छह सौ, छह सौ माइनस कर रखा था। ये मजे वाली बात नहीं है, हमारे डेटर गुड्स है, माइनस नहीं करना, अब माइनस नहीं करना। इसका मतलब अब मेरा बैलेंस शीट में डेटर कितना रहेगा, बीस हजार। और पहले क्या था डेटर हमारा, पहले हमारा डेटर था यहाँ पे उन्नीस हजार चार सौ। अब बताओ पहले उन्नीस चार सौ था, बीस हो गया। गुड का मतलब तो यही है ना कि संदेह मत करो उस पे, डाउट मत करो उस पे। तो बीस हजार हो गया ना, बोलो हाँ कि ना? हाँ सर बीस हजार हो गया, ठीक है। अब बीस हजार हो ही गया है, फायदा हो ही गया है, तो अब लगे हाथ बता दो किधर लिखे प्रोविजन। सर फायदा रिवैल्यूएशन के बाय में जाता है, बाय प्रोविजन, बिल्कुल सही जवाब, by provision, provision on debtor या प्रोविजन जो लिखा है for doubtful debts, for doubtful. क्या सर हम भी एग्जाम में शॉर्ट फॉर्म यूज करें? नहीं बच्चे, आपने अगर एग्जाम में शॉर्ट फॉर्म यूज किया तो टीचर भी मार्क्स देने में शॉर्ट फॉर्म थोड़ा शॉर्टकट कर सकता है। तो यहां मैं तो कर रहा हूं, मुझे तो कंसेप्ट कराना है आपको, बाकी आप पूरा ही लेके चलना। कितने, छह सौ रुपए से, ठीक है। हाँ जी बताइए कोई डाउट? इशिका, इशिका का डाउट है कि सर इसके अंदर अगर ये तीन सौ रुपए बोलता है three hundred debtor are good, या बोलता प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट छह सौ है तो तीन सौ इसमें से रिड्यूस कर दो, तो इशिका आपका आंसर ये है। तब क्या करते हैं हम, यहाँ पे सिर्फ तीन सौ ही माइनस करते हैं और फिर भी हमारा बचता ये उन्नीस हजार सात सौ, और पहले था उन्नीस हजार छह सौ, मीन्स तीन सौ का फायदा हुआ, तो मैं इधर तीन सौ रुपए दिखा देता।
क्लियर है? कोई दिक्कत आपको नहीं सर? आगे चलें। बिल्कुल। Stock include three thousand obsolete item, hence is to be written off. Obsolete item का मतलब होता है कि नष्ट हो गया, बर्बाद हो गया, किसी काम का नहीं है। जैसे मान लो आप, मैं बात करूं कोई फ्रूट का, एप्पल है, एप्पल खराब हो गए हमारे दुकान में रखे रखे, बर्बाद हो गया, तो अब उसे फेंकना ही पड़ेगा। तो स्टॉक की बात करते हैं तो हमें स्टॉक दे कितना रखा है ये चेक करते हैं, पच्चीस हजार का स्टॉक पहले से गिवन है हमें, कितने का स्टॉक गिवन है, पच्चीस हजार का, है ना। अब स्टॉक हमारा बोलता है तीन हजार ऑब्सोलेट, तो भाई खराब हो गया, नष्ट हो गया, तो एब्सोल्यूट कितना हुआ हमारा, तीन हजार रुपए का। ठीक है, थोड़ा जगह की कमी है, मैं जल्दी जल्दी लिख रहा हूं, तो बाईस हजार, आप थोड़ी समझना मेरी बातों को, ठीक है, बाईस हजार, तो एब्सोल्यूट हो गया हमारा बाईस हजार रुपए, ठीक है, रिटर्न। अब बताओ इसकी डबल एंट्री एडजस्टमेंट की होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए? सबसे पहले डबल एंट्री में चेक करो नुकसान फायदा। हाँ सर ये तो नुकसान है, बिल्कुल सही जवाब। तो ये आ गया स्टॉक, स्टॉक तीन हजार। मतलब मतलब मैं तो कभी कभी हैरान होता हूँ, इतने आसान आसान क्वेश्चन कैसे दे देते हैं ये सब। Creditor are to paid to be paid, creditor are to be paid one thousand more, इसका मतलब बताओ कि क्रेडिटर को हम एक हजार ज्यादा देंगे, तो पहले तो क्रेडिटर लिखो, था कितना क्रेडिटर चेक करो बैलेंस शीट में। अरे बोलते क्यों नहीं आप, बस एकदम आलसी होके बैठे हुए हो, मोबाइल फोन में बस लेटे हुए देखते रहते हो। कुछ बच्चे तो लेट के देख रहे हैं। हजार रुपए मोर, तो भाई ज्यादा पेड करना है तो प्लस इंक्रीज हो गया। अब कोई एक बच्चे का सवाल आया, किसका सवाल आया भाई, जैसे कि <clears throat> हम्म Sanjana का सवाल आया, सर इसके अंदर creditor are to be paid लिखा है एक हजार मोर, तो सोलह हजार रुपए क्या कैश बुक में से भी माइनस करेंगे? देखो संजना, मैं आपको समझाता हूं, अगर आपका पेड ज्यादा किया है, टू बी पेड का मतलब होता है पेड करेंगे, करा नहीं है, पेड करेंगे, तो भाई करेंगे तो जब करेंगे तब देख देंगे। अगर बोलता है यहाँ पे कि creditor are pay, creditor was paid या creditor paid rupees one thousand more, के पेड कर दिया, तब तो हम यहाँ क्रेडिटर नहीं लिखते और क्रेडिटर एक यहाँ पे आता पूरे सोलह हजार, फिर भी नुकसान तो हो ही गया, और एक हजार यहाँ आ जाता नुकसान में।
नाउ अभी क्या है, हमारा अजम्पशन है, हम मान के चलते हैं, देखो हमारे पास अधिकार है, हमारा राइट है कि हम अकाउंट्स के क्वेश्चन को करते टाइम पे थोड़ी बहुत जो जेन्युइन अजम्पशन है वो ले सकते हैं। तो इसी को मानते हुए मैंने सोचा है, मुझे लगता है कि इसे बाद में पेमेंट करना पड़ेगा, तो इसलिए मैंने बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में रखा है। बाकी आपको अगर कई बार रियलाइज होता है कि भाई पेमेंट हो गया तो आप यहां भी लिख सकते हैं नीचे नोट देके, ठीक है। तो सोलह हजार रुपए और एक हजार ज्यादा पेड किया तो नुकसान है टू क्रेडिटर, और कितने, एक हजार रुपए। लो जी लो, एक adjustment, fix assets are to be valued rupees seventy thousand. Fix assets जो भी आपके बैलेंस शीट में अब सत्तर का हो गया। पहले चेक करो कितने का था, अरे बोलते क्यों नहीं, पहले कितने का था, अब सत्तर का हो गया। पहले था हमारा अस्सी का, अब सत्तर का, ये भी नुकसान है। ये लो यहां पे लिख देते हैं फिक्स एसेट्स, फिक्स एसेट्स कितने का, दस हजार रुपए का नुकसान हो गया। क्लियर? हाँ जी। कहता है प्रिपेयर जर्नल एंट्री आपको करना है नेसेसरी, बैलेंस शीट भी बनानी है, कैलकुलेट प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, तो सारी चीजें कर रही कर, कर दिया है हमने लगभग। अब ट्रांसफर की एंट्री करते हैं और जैसे जैसे ट्रांसफर की करेंगे आप देखते जाना। क्रेडिटर सबसे पहले लाइबिलिटी में लिख चुके हैं, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड लिख चुके हैं, workmen compensation fund. Last class में वर्कमैन कंपनसेशन फंड के कितने पॉइंट्स किए थे एक बार मैं रिमाइंड करा रहा हूं, आप भी रजिस्टर पे देखते रहें। मैंने क्या कहा था, अगर यहां पे सिर्फ वर्कमैन कंपनसेशन फंड है, सिर्फ यहीं पे है तो क्या होगा, बट जाएगा। लेकिन अगर यहां पे दे रखा है और एडजस्टमेंट में दे, एडजस्टमेंट में दे, तो जितना पार्ट एडजस्टमेंट में है वो यहीं पे रह जाएगा, बाकी पार्ट क्या होगा हमारा, बट जाएगा। लेकिन यहां पे दे रखा है मान लो पांच हजार और एडजस्टमेंट में बोलता है पे करना है छह हजार, तो उस सिचुएशन में यहां पे तो छह हजार हो जाएगा, एक हजार कहां पहुंच जाएगा, रीवैल्यूएशन में। समझ में आ रही है बात? तीन ही केस हैं आपके इसके। पहला, सिर्फ बैलेंस शीट में दे रखा है आपको पुराने बैलेंस शीट के अंदर, तो बांट दो भाई किस रेशो में, सब कुछ ओल्ड रेशो में बढ़ता है, सिर्फ एक चीज सेक्रीफाइसिंग में गुडविल। दूसरा, सर अगर यहां पे दे रखा है बैलेंस शीट में और एडजस्टमेंट में जितना दे दे, मान लो पांच हजार बैलेंस शीट में एडजस्टमेंट में तीन हजार देता है, तो तीन हजार यहीं छोड़ दो, दो हजार को बांट दो पुराने पार्टनर में। सर तीसरा क्या केस है, तीसरा यहां पे मैं मान लो यहां पे पांच हजार रुपए दे रखा है, एडजस्टमेंट में बोलता है छह हजार है, तो यहां पे छह हजार कर दो, एक हजार ज्यादा पेमेंट करना पड़ेगा, तो नाउ एक हजार रुपए लॉस में दिखाओ, ठीक है ना। तो इसको अच्छे से समझिए आप। तो अब वर्कमैन कंपनसेशन फंड कुछ कह नहीं रखा तो मैं यहां बांट देता हूं भाई बाय वर्क। अब समझ में आ रहा होगा क्या था वो फंड। अब अब धड़ल्ले से क्वेश्चन करने वाले हम फटाफट। तो workman compensation fifty eight hundred five is to three के रेशियो में बांट देता हूं मैं। फिफ्टी एट हंड्रेड, एक बार मेरा कैलकुलेटर कैलकुलेटर महाशय कहाँ गए, ये आ गया calculator, fifty eight hundred divided by eight into में five, three six two five और इंटू में थ्री, इक्कीस सौ पचहत्तर रुपए। ठीक है, ये लो बांट दिया वर्कमैन कंपनसेशन। ऐसे जनरल रिजर्व बढ़ जाता है। अभी इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड का भी एक एडजस्टमेंट करना है, बस लास्ट है, अब चिंता मत करो बस। इसके बाद कैपिटल दे रखा है आपको, बैलेंस बीडी लिखते हैं, बाय बैलेंस बीडी। और कुछ बच्चे होमवर्क भेज नहीं रहे मुझे व्हाट्सएप पे, आज उन सबकी मैं क्लास लगाता हूं। एक बच्चे का तो क्वेरी आया, सर हमें इस पे समझ नहीं आ रहा, हमें गूगल मीट पे समझा दो, हमें जूम ऐप पे समझा दो। तो बच्चे मैं ये कहना चाहता हूं कि देखो गूगल मीट और जूम ऐप में सबसे बड़ा ड्रॉबैक क्या है, मैं बुराई नहीं कर रहा, मैं सच्चाई बता रहा हूं। होता क्या है, टीचर साइड में छोटा सा दिख रहा होता है और टीचर साइड में छोटा सा दिख रहा होता है, और वो क्या कर रहे होते हैं, डिजिटल पेन का यूज करते हैं, जिससे कोई लाइन इधर जा रहा है, कोई लाइन इधर जा रहा है, क्वेश्चन दिखा दिया। अब मैंने पूरा फॉर्मेट बनाया और एक एक चीज लिख के कर रहा हूँ, वो चीज है। मैं सीधा आंसर दिखा दूं और आंसर पे टिक के लगाते रहो, देखो ये ऐसे किया, ये ऐसे किया, ऐसे किया, तो वो ना रस नहीं आता पढ़ाने में, मेरा मन तो नहीं मानता। और जो बच्चे ऐसे पढ़ भी रहे होते हैं तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं वो संतुष्ट नहीं हो पाते। यहाँ पे संतुष्टि पूरी है। बच्चे बोलते हैं सर वहां पे हम डाउट भी तो पूछ सकते हैं। अरे डाउट का ऑप्शन तो मैं अभी भी दे रहा हूं आपको, आपके जाइए वेबसाइट पे देखिए, आपका लाइव चैट का ऑप्शन है, लाइव करिए, उसी टाइम आपको रिप्लाई आएगा इंस्टेंट। तो यही तो पूछोगे। अब उसके अंदर ऐसा थोड़ी है कि कोई टीचर आपके घर पे आके पढ़ा रहा है लाइव का मतलब। तो उस बात को समझिए। कुछ बच्चों का ये है कि भाई लाइव बैठेंगे तभी समझ में आएगा। अभी ट्यूशन को जितना अवॉइड करें वो बेनिफिशियल है, और आने वाला वक्त ऐसा है कि सब बच्चे हमारे डिजिटल होने वाले हैं, सारे बच्चे। चलिए खैर, क्रेडिटर हो गया, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड हो गया, वर्कमैन कंपनसेशन फंड हो गया, बैलेंस बीडी भी लिख दिया एसेट्स में। Cash at bank, cash at bank तो बैलेंस बीडी कितने का, पांच हजार का। अब एक बच्चे का क्वेश्चन है सर ये तो कैश बुक है। अब आप याद करो ना, अरे अभी अभी तो पढ़ के आए हो आप, फिर कंफ्यूज हो गए। कैश बुक में दो कॉलम होते नहीं होते, एक बैंक कॉलम और कैश कॉलम। तो मैं यहाँ पे अगर कैश एट बैंक है तो मैं यहाँ पे ब्रैकेट में लिख दूंगा बैंक कॉलम। एग्जामिनर एकदम खुश, बोलेगा बच्चे ने क्या कमाल का काम किया। डेटर हो गया, स्टॉक हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस चौबीस सौ रुपए, प्रॉफिट एंड लॉस चौबीस सौ, ये चौबीस सौ ही है ना, एक बार देख लेते हैं।
भाई प्रॉफिट एंड लॉस बिल्कुल चौबीस सौ रुपए ही है। अब बताओ ये प्रॉफिट एंड लॉस नई चीज जो आपने देखी सर, एसेट्स में प्रॉफिट एंड लॉस, इलेवेंथ में तो हम लाइबिलिटी में करते थे, एसेट्स में। तो देखो आपको पता है बिजनेस अलग है, ऑनर अलग है, तो यहां पे हुआ क्या, बिजनेस बोलता है प्रॉफिट लॉस किया पार्टनर ने तो उसके कैपिटल में एडजस्ट नहीं किया, इधर लिख दिया प्रॉफिट एंड लॉस। बिजनेस बोलता है आज नहीं तो कल पार्टनर से भरपाई करवा लेंगे हम ये, तो इसलिए लॉस जो होता है हमेशा बैलेंस शीट के एसेट्स में आता है और प्रॉफिट हमेशा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। और एक और चीज होती है एडवर्टीजमेंट सस्पेंस अकाउंट, वो भी बैलेंस शीट के एसेट्स में मिलेगा। तो इन दोनों एसेट्स को हम फिक्टिशियस एसेट्स, फिक्टिशियस का मतलब सर, फिक्टिशियस मतलब फेक एसेट्स, नकली एसेट्स, बोलने का एसेट्स, नाम का एसेट्स, काम का नहीं एसेट्स, वो होता है। तो हमें नई बैलेंस शीट में नहीं दिखाना इसे, हमें पार्टनर्स कैपिटल में अभी दिखा के खत्म करना है। तो मैं टू प्रॉफिट एंड लॉस दिखा देता हूं और इसको बांट देता हूं, चौबीस सौ डिवाइडेड बाय एट इंटू में फाइव, तो पंद्रह सौ एक्स इसके भागीदार है, एक्स के हिस्से में जाएगा और नौ सौ इसके हिस्से में जाएगा। अरे समझ में आया नहीं आया, बोलते क्यों नहीं? हाँ सर समझ में आ गया। <laughs> चलिए अब क्या प्रोसेस है बताओ, जनरल एंट्री भी करने वाला हूं मैं, तो वर्कमैन कंपनसेशन का एक क्वेश्चन के आपको ढेर सारे क्वेश्चन देने वाला हूं मैं अब। ठीक है, पांच हजार, तीन हजार, एक हजार, दस हजार, उन्नीस हजार रुपए, और इधर भी आया उन्नीस हजार, लॉस आ गया बाय लॉस। ट्रांसफर कहां ट्रांसफर होगा, रीवेल पार्टनर्स कैपिटल। मैं थोड़े शॉर्ट वर्ड यूज कर रहा हूं लेकिन आप मत करना। तो x में और y में माइनस छह सौ, अठारह चार सौ है ना। अब अठारह चार सौ को हम डिवाइड कर देते हैं एट और जी क्या करें इंटू फाइव, ग्यारह पांच सौ, बहुत नुकसान हो गया इसको, सिक्सटी नाइन हंड्रेड। तो यहां पे लिखेंगे क्या, टू रिवैल्यूएशन, रिवैल्यूएशन अकाउंट, ठीक है, ग्यारह पांच सौ और सिक्सटी नाइन हंड्रेड, ठीक है। अब पार्टनर्स कैपिटल को बंद करते हैं, इसका टोटल बीस हजार, इसका टोटल बीस हजार, और यहां to balance, balance C D, और ये आ गया बीस हजार, ठीक है। इसका टोटल करते हैं इकतीस हजार रुपए और इक्कीस सौ पचहत्तर, इक्कीस सौ पचहत्तर, तो thirty three one seventy five, thirty three one seven five minus करते हैं nine hundred, sixty nine hundred, twenty five three seventy five. चलिए सेवेंटी थाउजेंड, ट्वेल्व थाउजेंड, छत्तीस पच्चीस, eighty five six twenty five, eighty five six twenty five minus पंद्रह सौ, ग्यारह पाँच सौ, बहत्तर छः सौ पच्चीस। ठीक है, चलिए जी <clears throat> ये आ गया। अब इसका बैलेंस कहाँ जाएगा बताओ सर? इसका बैलेंस बैलेंस शीट में जाएगा। बैलेंस शीट में capital account, capital account X का, वाई का एंड जेड का। एक्स का है बहत्तर छह सौ पच्चीस, वाई का है पच्चीस तीन सौ पचहत्तर, जेड का है बीस हजार। चलिए पच्चीस तीन सौ पचहत्तर और प्लस बीस हजार, एक लाख अठारह हजार। अब इसका टोटल कर लेते हैं तो ये आ गया सत्रह सैंतीस हजार रुपए, ये आ गया सैंतीस हजार, सैंतीस हजार बाय बैलेंस शीट सैंतीस हजार, और इसको इधर लिख देंगे क्या, बैंक बैलेंस, बैंक कॉलम है ना, सैंतीस हजार। अब टोटल करते हैं दोनों साइड का। जनरल एंट्री अभी कर रहे हैं, कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर जनरल एंट्री करके दिखाओ ना, दिखाओ ना, अभी दिखाते हैं बच्चे। टोटलिंग हो गई इसकी पंद्रह हजार, सोलह हजार, वन फोर्टी नाइन, ठीक है, और बीस हजार, बाईस हजार और सत्तर हजार और सैंतीस हजार, ये भी आ गया वन फोर्टी नाइन। समझ में आई आपको बात? हाँ सर समझ में आ गया। चलिए अब समझते हैं कुछ बात जनरल एंट्री करते टाइम पे। <coughs> जनरल एंट्री पहले एक बार इसको आप फटाफट नोट करिए, फिर मैं जनरल एंट्री पे आता हूँ, ठीक है। इसको नोट करिए आप, मैं आपके लिए जनरल एंट्री करता हूँ। <coughs> नोट करिए इसको। <coughs> कर लिया नोट? नहीं करा तो पॉज करके करिए आप नोट। अब बात करते हैं हम मेन चीज। जर्नल एंट्री करने से पहले आपको कुछ बातों का नॉलेज होना जरूरी है, कुछ बातों का ध्यान रखना जरूरी है बस, कि जर्नल एंट्री करेंगे तो इस प्रकार करेंगे। सबसे पहले जर्नल एंट्री हमें एक किस किस का करना चाहिए, एक इसका करना चाहिए। अब ये एंट्री यहां ट्रांसफर हुआ तो हम इसका नहीं करेंगे, ठीक है, जर्नल एंट्री एक इसका करेंगे। दूसरा, बैलेंस सीडी और बैलेंस बीडी का कभी जर्नल एंट्री नहीं होगा। किस किस का जर्नल एंट्री नहीं करना वो लिख देता हूं, बाकी सबका करेंगे। Number one, number one balance balance B D B D या सीडी का नहीं होता, जिसका नहीं करना, जर्नल एंट्री नहीं करना, लिख लो। इसके बाद ट्रांसफर की कोई जर्नल एंट्री जब एक अकाउंट या ट्रांसफर की रहने देते हैं, एक तो बैलेंस बीडी और बैलेंस सीडी के नहीं करेंगे। जैसे कि ये वाला ये वाला बैलेंस बीडी है, इसकी कोई जर्नल एंट्री नहीं करनी, ठीक है। उसके बाद नंबर दो, ट्रांसफर इन बैलेंस शीट। अगर बैलेंस शीट में ट्रांसफर किया गया तो उसकी भी जर्नल एंट्री नहीं करना। जैसे पुरानी बैलेंस शीट से डेटा को यहां ट्रांसफर किया गया, ठीक है, तो इसकी भी जर्नल एंट्री नहीं करना। बाकी सबकी जर्नल एंट्री हम करेंगे। अब मुझे बताओ क्या इसकी जर्नल एंट्री होगी? बिल्कुल होगी। इसकी जर्नल एंट्री बिल्कुल करेंगे, इसकी जर्नल एंट्री करेंगे, इसकी जर्नल एंट्री भी होगी, इसकी जर्नल एंट्री भी होगी। क्या इसकी जर्नल एंट्री होगी? क्या बताओ, इसकी जर्नल एंट्री होगी? क्या होगी इसकी जर्नल एंट्री? क्या ट्रांसफर तो किया है, क्या बैलेंस शीट में किया है? नहीं, ये किया है पार्टनर्स कैपिटल, तो करेंगे। इसकी जर्नल एंट्री ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है ना। तो मैं यहां पे एक और पॉइंट लिख देता हूं, बैलेंसिंग फिगर ट्रांसफर जो किया जाता है उसकी जर्नल एंट्री नहीं करेंगे, उसकी सिर्फ करेंगे ओनली वन एंट्री। जब कभी कोई बैलेंसिंग फिगर निकलता है उसको एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में जब भेजा जाता है तो आपको एक ही जर्नल एंट्री करना है, वो है सिर्फ यहां की कर लो चाहे यहां की कर लो, बात एक ही है। अच्छा सर, अब जर्नल एंट्री की बात करें, क्या इसकी करेंगे? बिल्कुल करेंगे। क्या इसकी करेंगे? हाँ जी। क्या इसकी करेंगे? बिल्कुल करेंगे। क्या बैलेंस सीडी की करेंगे? नहीं सर, इसकी जर्नल एंट्री नहीं होगी। चलिए अब बैलेंस शीट के अंदर आइटम देखते हैं। बैलेंस शीट के अंदर वाले आइटम की कभी जर्नल एंट्री नहीं होगी। Balance sheet item जर्नल नहीं होगा, बैलेंस शीट आइटम का कोई जर्नल नहीं होगा। रीजन, क्योंकि इसका यहीं से हो चुका है। अब कैश बुक पे आ जाओ, क्या बैलेंस बीडी की करेंगे? नहीं करेंगे। इसकी करेंगे, बिल्कुल करेंगे, इसकी भी करेंगे, बस सिंपल, वेरी वेरी सिंपल। तो चलो जर्नल एंट्री स्टार्ट करते हैं और जर्नल एंट्री एडजस्टमेंट को देख के कैसे किया जाए और अकाउंट को देख के कैसे किया जाए वो देखते हैं। मैं यहाँ पे बैलेंस शीट मिटाने जा रहा हूं और बैलेंस शीट मिटा दिया, तो ज्यादा जर्नल एंट्री है नहीं, बड़ा ही आसान है। आप जर्नल एंट्री में कोई सीक्वेंस नहीं है, कोई डेट नहीं है, इससे भी मिटा देते हैं, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। चलिए प्रॉपर फॉर्मेट बना लेते हैं। बीइंग मैं बोलता जाऊंगा, आप लिखते जाओगे क्योंकि स्पेस की थोड़ी कमी है। फॉर्मेट पूरा होना चाहिए, ठीक है। चलिए पूरा आ रहा है समझ में आपको? फॉर्मेट दिख रहा है ना? हाँ सर पूरा फॉर्मेट दिख रहा है। बताओ फॉर्मेट याद है, भूल गए? सर इलेवेंथ में इस यही तो सीखा था, एल एफ डेबिट क्रेडिट, ठीक है। पहले ही जर्नल एंट्री, चलो स्टार्ट करते हैं, जहां से भी स्टार्ट करो। मैं पहले रिवैल्यूएशन का स्टार्ट कर लेता हूं, ठीक है। Revaluation to E P F first, revaluation to E P F. एक बच्चा बोलता है क्या नाम है, क्या नाम है, हाँ जी, <coughs> राहुल का कहना है कि सर क्या ऐसा ना करें, एक बार रिवैल्यूएशन देखें और to E P F, to stock, to creditor, to fix assets कर दे तो मजा नहीं आ जाएगा, काम कम हो जाएगा। मैंने कहा कि कर तो लोगे लेकिन उसके बीइंग को लिखने में दिक्कत आएगा, क्योंकि यहां पे मैं बीइंग क्या लिखूंगा बताओ, बीइंग ई पी एफ, पता तो चलना चाहिए ना, इंक्रीज बाय कितने से हुआ था इंक्रीज भाई ई पी एफ, फाइव थाउजेंड। तो क्या अगर मैं सबको लिख दूं तो क्या ऐसे लिख पाओगे हर किसी के लिए बीइंग? एक पेज का तो बीइंग ही हो जाएगा, इसलिए आप अलग अलग करना, ठीक है। डेट का कॉलम है, मैं पॉइंट नंबर वन टू, अब मैं बीइंग नहीं लिखूंगा। स्टॉक में क्या होगा, revaluation to stock, revaluation to stock. आप इसको एडजस्टमेंट के थ्रू भी आपको मैंने सिखाया है करके, वैसे भी कर सकते हो। रिवैल्यूएशन टू स्टॉक, बीइंग क्या लिखोगे इसका, being stock absolute rupees three thousand, ठीक है ना। ये लीजिए जी, इसकी भी होगी क्रेडिटर की, क्रेडिटर बढ़ गया था तो रीवैल्यूएशन टू क्रेडिटर एक हजार रुपए, एक हजार। फिक्स एसेट्स का क्या करेंगे भाई, फोर नंबर पे revaluation to fix assets, being क्या होगा, fix assets reduce by ten thousand. दोबारा बोल दूं सर? हाँ बोल दो, fix assets reduce by ten thousand, ठीक है। चलो इधर फायदा है, रीवैल्यूएशन क्रेडिट हो जाएगा। पांचवें नंबर की journal entry, provision for doubtful debt to revaluation six hundred, all debtor are good लिखना है इसमें बीइंग में, ठीक है। अब एक एंट्री करेंगे ट्रांसफर की, only one entry balancing figure, ठीक है। तो कहां जा रहा है, पार्टनर्स कैपिटल में। पार्टनर्स का कैपिटल क्या हो रहा है, कम हो रहा है, तो यहां पे आएगा हमारा किस किस में, एक्स का, एक्स कैपिटल कम हो रहा है ना इसका, एक्स का कैपिटल डेबिट, वाई is capital, और टू रीवैल्यूएशन, टू रीवैल्यूएशन कितने अमाउंट से आएगा जी रीवैल्यूएशन में? अब देखो सिंपल है, पता है ना, ग्यारह पांच सौ और सिक्सटी नाइन हंड्रेड और अठारह हजार रिवैल्यूएशन में चला जाएगा चार सौ। क्लियर? और सर जर्नल एंट्री करना है, बिल्कुल अभी करना है ना जर्नल एंट्री, अभी देखते जाओ। फाइव के बाद सिक्स, इसका काम खत्म जी। इसमें से पी एंड एल का करना है, पी एंड एल का कैसे करेंगे हम? अब देखो यहां से लिखने का मतलब है कि पार्टनर्स का कैपिटल कम हो रहा है, दिमाग में माइंड में भी आप लेके चलना, ठीक है ना। यहां का मतलब है हमारा पार्टनर्स कैपिटल क्या हो रहा है यहाँ पे, कम हो रहा है, तो पार्टनर्स कैपिटल ज्यादा, और यानी डेबिट, अगर इधर है तो डेबिट होगा, और वैसे भी टू वाले को टू में लिखते हैं, मैच करते हैं पार्टनर्स कैपिटल से। और इधर लिखने का मतलब है पार्टनर्स कैपिटल बढ़ रहा है, तो पार्टनर्स कैपिटल इस सिचुएशन में क्रेडिट होगा। तो यहां की एंट्री करते हैं सबसे पहले, तो पार्टनर्स कैपिटल में करते हैं X capital, Y capital, to P and L, profit and loss, ठीक है। अब देखो दोनों को देख के तो आपको कई बार ऐसा लगे कि सेम ही कर रहे हैं सर। बीइंग लिखना है इसके अंदर पंद्रह सौ, छह सौ, नौ सौ, पंद्रह सौ और नौ सौ और छह सौ, पंद्रह सौ, नौ सौ, कितने हो गए भाई, चौबीस सौ।
सातवां, सेवंथ, छह के बाद सात, सातवें में क्या है देखो, पी एंड एल हो गया। अब ये रिवैल्यूएशन इसकी करेंगे, बिल्कुल करेंगे या नहीं करेंगे बताइए, बताइए सर। करेंगे ना इसकी, क्यों करेंगे भाई, जब ट्रांसफर हुआ है ये वाला यहां से तो क्यों करेंगे इसका, नहीं करना। मैंने क्या लिखा है, अगर कोई बैलेंसिंग फिगर एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में जाते हैं तो या तो यहां की कर लो या तो यहां की कर लो, बात एक ही है। सर यहां की करते हैं तो बात एक ही है, हाँ जी। यहां की करेंगे तो क्या आएगा रिजल्ट हमारा, यहां की करने के ऊपर आएगा हमारा रिवैल्यूएशन, यहाँ पे है तो रिजल्ट आएगा हमारा पार्टनर्स कैपिटल है टू में, तो हम लिखेंगे revaluation account debit, sorry partners capital debit to revaluation, जो कि मैंने अभी भी वही करा है। ठीक है, ओके सर, आगे देखते हैं। अब आगे चलते हैं, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ठीक है। अब कैश का बैलेंस, इसकी जर्नल एंट्री बिल्कुल क्रेडिट है, पार्टनर्स कैपिटल क्रेडिट होगा तो एंट्री करेंगे कैश अकाउंट डेबिट, दिख रहा है ना आपको, कैश अकाउंट डेबिट और premium account debit, sorry cash account debit to premium, एक बार प्रीमियम और एक बार क्या कैपिटल, टू प्रीमियम, जो गुडविल ट्रीटमेंट पे टाइम पे सीखा था आपने, और टू कैपिटल, इकट्ठे इसको कर सकते हो आप। याद होना चाहिए आपने सबसे पहले गुडविल का जब ट्रीटमेंट सीखा था, मैं चैप्टर नंबर थ्री की बात नहीं कर रहा ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल, मैं उसकी बात कर रहा हूं जो आपने गुडविल के टाइम पे सीखा था उसकी। तो कितने आएंगे सर, फिर तो आएंगे ये बारह हजार और बत्तीस हजार रुपए, याद है ना, दोनों को जोड़ देते थे, और ये बीस और ये बारह। चलो ठीक है, इसका भी कर लिया, इसका भी। वर्कमैन कंपनसेशन इधर कर देते हैं। वर्कमैन कंपनसेशन में क्या होगा, workman compensation fund, logic देखो, बैलेंस शीट के लाइबिलिटी से खत्म करा हमने तो डेबिट हो गया, लाइबिलिटी खत्म डेबिट, और बटा किसमें, एक्स और टू वाई, ये लो क्या आएगा छत्तीस सौ पच्चीस, सॉरी जोड़ देंगे ना इसे, छत्तीस सौ पच्चीस और इक्कीस सौ पचहत्तर, कितने हो गए भाई ये फिफ्टी एट हंड्रेड। ठीक है, क्या हो गया फिफ्टी एट हंड्रेड, ये भी हो गया। चलो ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, ये भी कर लिया। अब क्या बचा, कैश बुक में बचा था, याद करो कैश बुक की जर्नल एंट्री हम ऑलरेडी कर चुके हैं। कैश, ये कैश बुक से करा है, सॉरी ये कैश बुक से करा है। अब मैं इसकी जर्नल एंट्री करने जा रहा हूं इस प्रीमियम की। तो प्रीमियम में क्या होगा हमारा, मैं दोबारा रिमाइंड कर देता हूं, एक मिस्टेक है कि मेरे माइंड में गुडविल का था और जो कैश के टाइम पे करते थे आप पहले कर दिया cash to premium to capital, एक एंट्री और करते थे, याद करो क्या करते थे, प्रीमियम टू कैपिटल। तो मैं प्रीमियम टू कैपिटल वाली एक एंट्री इधर कर देता हूं और एंट्री है प्रीमियम to capital किसको मिला है? X capital. X capital कितने का भाई? Premium to X capital sir ये तो है जी बारह हजार रुपए का, है ना, बारह हजार रुपए का। लो जी लो, जर्नल एंट्री भी खत्म, कोई दिक्कत कोई परेशानी देखिए फटाफट। नहीं सर कोई परेशानी नहीं सर, अब होमवर्क दो हम भी करके दिखाएंगे। अब हम अभी करके दिखाते हैं आपको। चलो जी होमवर्क देते हैं आपको। जो मैंने पीडीएफ भेजा है, अरे इसको क्या हुआ, जो मैंने पीडीएफ भेजा है उसमें से क्वेश्चन कौन कौन से करने हैं वो मैं आपको बताता हूं। अभी रुकिए, इसको नोटिंग भी करिए सुंदर सुंदर राइटिंग में। क्वेश्चन नंबर एक हमने बासठ कर लिया था। अब मैं यहां लिख देता हूं जिसका नहीं, जो मैंने असाइनमेंट दिया है क्वेश्चन तिरसठ, जो असाइनमेंट दिया है क्वेश्चन तिरसठ, क्वेश्चन नंबर करने हैं चौंसठ, क्वेश्चन नंबर करना है पैंसठ। पैंसठ में एक ट्रिक है, वैसे इसका एडजस्टमेंट दूंगा मैं। पैंसठ में इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड है और यहाँ पे चलो पैंसठ रहने दो क्योंकि मैं ये नहीं चाहता कि किसी भी क्वेश्चन को करो और आपका आंसर ना आए। पैंसठ के बाद छियासठ जनरल एंट्री भी करना है, ऑल्सो बैलेंस शीट बनाना है, वर्कमैन कंपनसेशन, तो ये तो अभी मैंने कर दिया है। और सरसठ बिल्कुल आपको करना है, सरसठ विद जनरल एंट्री। आप बोल रहे थे होमवर्क नहीं देते सर, ये लो अड़सठ। इसके बाद उनसठ, हो सकता है कोई एडजस्टमेंट में डाउट हो, इंस्टेंट व्हाट्सएप पे पूछो आपको जवाब मिलेगा। सेवेंटी रिजर्व फंड बटेगा ही नहीं बटेगा सेवेंटी में? बिल्कुल बटेगा सर, रिजर्व फंड बटेगा सेवेंटी। सेवेंटी के बाद सेवेंटी वन, कितने हो गए? इतने बहुत है, है ना। अब बोलोगे तो ज्यादा, फिर बोलोगे तो और दे दूंगा मैं, जैसे तो सेवेंटी थ्री भी देना है।
चलो एक और दे देते हैं, सेवेंटी थ्री। आज आपको इवनिंग में मजा आने वाला है। इस सारे क्वेश्चन को करके आप व्हाट्सएप पे भेजेंगे। इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड का एक अलग से क्लास लूंगा, फिर उसके बाद उसको प्रैक्टिकल पे अप्लाई करेंगे। सर कितना बड़ा चैप्टर है ये बताओ ना मुझे। देखो चैप्टर की मैं बात करूं, लगभग लगभग सारे कॉन्सेप्ट हो जाए, उसके बाद फाइनल क्वेश्चन पे भी आएंगे हम। अब क्या क्या रह गया, कई बार क्वेश्चन में होता है कि भाई गुडविल वो लेके नहीं आता, वहां पे सीखा था, उसे हम प्रैक्टिकल में अप्लाई करेंगे। फिक्स कैपिटल वाला वो भी अप्लाई करना है। इसके बाद एक लास्ट रहता है एडजस्टेड कैपिटल, करते ही चैप्टर को हम नमस्कार करेंगे चैप्टर को, उसके बाद फिर हम चलेंगे नेक्स्ट चैप्टर पे। तो है कॉन्सेप्ट, क्वेश्चन जब हंड्रेड है, हंड्रेड करने भी हमें सारे क्वेश्चन, इलस्ट्रेशन भी दूंगा। तो अब आप नोट करिए, हम चलेंगे इसके बाद अगले टॉपिक के ऊपर। फटाफट से आप एक बार नोट करिए इसको, ठीक है।